हेलो दोस्तों, कल मीडिया स्क्रीनिंग हुई थी मैदान की, बहुत देखा मैंने, मतलब आ, मतलब मैंने नहीं देखी, मेरा आज जो है Premiere Show है, मैं यहाँ पे मतलब मीडिया ने जिस तरीके से, जी हाँ दोस्तों, मीडिया ने देख ली है मैदान Movie और गेस what कि सबने फोर फाइव रेटिंग्स दिए हैं। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ भाई, मीडिया के रिव्यूज़ है। कुछ लोगों को लगता है कि भाई मैं फेक बात कर रहा हूँ कि मैदान को बेवजह ही मैं ये कर रहा हूँ, क्या बोलते हैं, एक तरीके से सपोर्ट कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है। देखो, जहाँ पे सच्चे रिव्यूज़ होते हैं ना, तभी मैं आपको, आपको पता है कि मैं सच रिव्यूज़ आते हैं तो ही देता हूँ, ऐसे ही नहीं देता हूँ। तो रिव्यूज़ को लेके अगर यहाँ पे जो हुआ है, जो Special Screening हुई थी उसको लेके जो भाई जो तारीफ हुई है ना अजय सर की, it's like कि अगर ये Film को मतलब कितने कितने अवार्ड्स मिलेंगे वो तो आप सोच भी नहीं सकते। अब यहाँ पे वो जो जस्ट मिनट, पूरा Twitter का ही मैं आप आर्टिकल है, किसने क्या क्या रेटिंग दिए क्या क्या नहीं, वो उसके बारे में भी बात करेंगे। जस्ट मिनट, या कुछ लोगों ने दिए, मतलब अब ये मीडिया स्क्रीनिंग थी तो जस्ट मिनट, थोड़ा वक्त, वक्त लगेगा। यहाँ पे देख लो, न्यूज़ 18 की तरफ से आया हुआ, ajaydevgn and Gajraj Rao shine bright in this brilliant sports biopic. उन्होंने तारीफ तो बहुत की है लेकिन 3.5 रेटिंग्स दिए। उन्होंने क्या क्या बोला है उसके बारे में भी बात करते हैं। थोड़ा सा आप आज पेशेंस रखिए दोस्तों, बहुत रिव्यूज़ है तो बीच बीच में थोड़ा मतलब ढूँढने में भी यार वक्त लगता है। हाँ, मतलब ये सब बोलने के बाद उन्होंने ये भी बोला है कि Maidaan deserves to be watch, मतलब बाद में छोटे बोलते हैं ना कि one line review. The film brings back emotions that we once felt while watching Chak De India. I assure you, you won't leave the theatre without at least hooting once. हाँ, मतलब एक बार तो आप गारंटी इस Film को देखोगे ही, और लास्ट के जो 30 मिनट्स है उसके आप दीवाने हो जाओगे, ऐसा बोला जा रहा है। पिंक विला की अगर मैं बात करूँ, उन्होंने भी 3.5 रेटिंग्स दिया, या 3.5 दिए रे, मुझे लगा 4 या 5 दिए है बहुत से लोगों ने। नहीं नहीं नहीं, जो सच है वो सच है भाई। उन्होंने कहा है Maidaan is a work of passion that can only envisaged by someone who is really passionate to tell underdog story of the Indian national football team. It succeeds in making audience relive, relive the golden age of Indian football. And there are few hiccups through the film, but you take home very fulfilling and feeling as credits roll. Maidaan theatre के लिए ही है ऐसा, मतलब उन शॉर्ट उनका यही कहना है कि it's, uh, emotional. अब टाइम्स now ने जो बोला है देख लो, I think Critics Reaction, उन्होंने 3 रेटिंग्स दिए है, 3 दिए उन्होंने।
और उन्होंने अजय देवगन सर की तारीफ़ की है उनके काम को लेके, और उन्होंने ये भी कहा है कि इमोशन ओके फाइन, उन्होंने ओलंपिक्स और एशियन गेम का भी जिक्र किया, उन्होंने बहुत कुछ लिखा है यार। जस्ट हाँ, cricket, badminton, field hockey, we have heard the stories and seen India win medals, hoist trophies and the sports, but what about football? तो उन्होंने ये बोला है कि ये डिस्क्राइब करती है कि इंडियन फुटबॉल कितना बेहतरीन एक टाइम पे था। एंड राइटिंग एंड डायरेक्शन की उन्होंने तारीफ़ की है। And the performances as the impre okay impassioned coach who only lives and breathes football, Devgn is excellent. His guidance and effort with Indian players are fair and inspiring. चलो भाई, ये भी अच्छा रिव्यू। और देखो रिव्यूज़ अच्छे आए मेरे भाई। जूम टीवी की अगर मैं बात करूँ तो उन्होंने तो I think उन्होंने भी थ्री रेटिंग्स दिए है। ठीक है, थ्री रेटिंग्स है, मतलब फोर वगैरह अभी तक तो नहीं देखे। कुछ लोगों के हैं वैसे, वो क्या है ना, दो तीन वो क्रिटिक अपने आप को बोलते, वो रोहित, सुमित, उन्होंने फोर फोर दिए। हाँ, इनका यह कहना है कि it is a very nice the three hours one minute long movie Maidaan has powerful dialogue delivers by Ajay Devgn. For example, जब घर की नींव कमज़ोर हो तो छत बदलने का क्या फ़ायदा। तो भाई ऐसा ही है कि भाई वे तो यार बताने की ज़रूरत है क्या भाई the way आपको कि अजय देवगन की और डायलॉग बाजी की मतलब कोई कोई मुकाबला है क्या वैसे? वो तो सच ही है ना कि भाई वो आदमी, आप कोई भी Film इसको दे दो वो आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाले, ये तो गारंटी है। साढ़े तीन रेटिंग दिया है बॉलीवुड बबल ने, और उन्होंने स्क्रीन प्ले की भी तारीफ़ की है, सिनेमाटोग्राफी की भी तारीफ़ की है, और जिस तरीके से ये Film लिखी है, मतलब स्पेशली जो ये स्टोरी किसी को पता नहीं थी। And BGM A R Rahman की भी तारीफ़ की, अजय सर की भी, spectacular performance by Ajay Devgn, उन्होंने वो कैरेक्टर जिया है। या मुझे यही एक्सपेक्टेशन था, एक तो रिव्यू मुझे वो चाहिए था कि भाई बंदे ने वो कैरेक्टर जिया है, ऐसा दे दो यार। <clears throat> चार रेटिंग्स दिए है दोस्तों पंजाब केसरी ने। देखो आज रिव्यूज़ आएंगे भाई, ऐसा होता है कभी कभी कि कुछ लोगों के रिव्यूज़ नहीं देखे गए, कुछ लोगों के देखे गए। अब मेरा तो भाई इवनिंग को आज है Premiere Show, मैं मेरा भी एक्सपीरियंस बताऊंगा, लेकिन भाई वीडियो कल बनाऊंगा। आज Quick Review दे दूंगा क्योंकि भाई तीन आवर्स एक मिनट आप समझो, अगर वैसा होता है तो मतलब यार थोड़ा आदमी थक जाता है, तो रिव्यू में वो एक्साइटमेंट नहीं रहती। ओके एनीवेज, और एक हाँ जो इन्होंने बोला है म्यूज़िक ए आर रहमान ने जो दिया है उसका बीजीएम को लेके उन्होंने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है। अजय देवगन सर के परफॉर्मेंस से लेके अगर उन्होंने ओवरऑल जो कहा है उनके ओके, प्रिया मणि ने भी बहुत ही शानदार काम किया है, लेकिन जो अजय देवगन ने काम किया है हाँ मतलब एक उन्होंने एक आ, शानदार अभिनय की मिसाल पेश की है। यार ये बताने की ज़रूरत नहीं है बाय द वे ऑडियंस को, उनको पता है कि he is he is a legendary actor. Anyways, अगर मुझे और रिव्यूज़ मिलेंगे तो मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करूँगा, पर फिर भी यहाँ पे हाँ वो उसका रिव्यू रह गया। एक सेकंड, एक सेकंड, वो आदमी क्या नाम है उसका, मुझे लगा था उसने, उसने फेंक दिया ना, वो फेक नहीं था भाई वो रिव्यू। एक मिनट, हाँ वो भी बता देता हूँ, रियल था वो रिव्यू। ओके हाँ ये देखो भाई, अरे यार ये आदमी ने क्या उड़ा दिया क्या रिव्यू? ये ऐसे लोग, हाँ नहीं उड़ाया, सॉरी। उन्होंने चार रेटिंग दिया है, ये जो है वो रोहि रोहित करके उन्होंने बोला है first half good, second half brilliant, last fifteen minutes terrific, Ajay Devgn does it again and that too in style, swag as always with his outstanding acting. Maidaan overall film made for long run, it will turn out valuable film for class audience and for those who love football and history. Maidaan successfully blends passion, emotion, sports and worst disease that, that exist among us, which is politics. Thumbs up for the director and everyone associated with the film. Maidaan review. हाँ लेकिन एक बात है, हाँ सब लोगों पे लोगों ने ट्रस्ट किया है, लेकिन इस आदमी को लोग बोल रहे हैं कि भाई तुम तो नहीं थे स्क्रीनिंग में। <laughs> तो यार इसका नहीं पता मुझे। ओके सो तो वो यार उसको लेके मुझे थोड़ा डाउट है, लेकिन बाकी रिव्यूज़ तो देखो भाई, अभी तक आपने ये सब रिव्यूज़ देखे, रिव्यू में बुराई तो नहीं हुई ना। हाँ ratings three, three point five, four एक जगह पे पंजाब केसरी, ये आदमी ने भी चार दिए, अब इसका नहीं पता मुझे देखा या नहीं, पर ओवरऑल आपने देखा होगा कि ओवरऑल बहुत ही बेहतरीन रिस्पांस मिला है। हाँ अगर थोड़ी देर बाद मुझे कुछ और रिव्यूज़ मिलते हैं कमेंट्स में बताइए अगर आपको चाहिए या नहीं मैदान के। बड़े मियाँ छोटे मियाँ के भी रिव्यूज़ अगर मिलते हैं तो मैं डेफिनेटली शेयर करूँगा। बड़े मियाँ छोटे मियाँ का स्पेशल वीडियो आएगा, लोगों का कन्फ्यूजन दूर करना है उसको लेकर, रिलीज़ क्या है क्या नहीं।